हम्म, पानीपत की लड़ाई हुई थी 1526 में और हुमायूं के बाद राजा बने जो थे वो अकबर, और अकबर के बाद जो था क्या हुआ, ये अकबर से पहले ये कौन आ गया, ये शेरशाह सूरी यहाँ क्या कर रहा है, ये कबीर को क्या कहते हैं, बीजक, रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य, बहुत कंफ्यूजन है, क्या है ये? ओ हिस्ट्री, लगता है मुझे बॉर्नवीटा की और कुणाल सर दोनों की जरूरत पड़ने वाली है इसके लिए। एक काम करता हूँ, मैं बुक रख लेता हूँ और कुणाल सर को बुला करके लाता हूँ। कुणाल सर कहाँ हो आप, किधर गए? अरे कुणाल सर सुनो तो, कहाँ गए sir? I need your help, history समझ नहीं आ रही। कुणाल सर को बुलाना पड़ेगा। कुणाल सर को बुला के मैं फटाफट से वापस आता हूँ, ठीक है? अरे बच्चों कैसे हो तुम सब? हेलो, क्या हाल चाल? Welcome back. क्या हाल चाल है आप सबके? अरे वाह, मैं तो फिर से तुमसे मिलने आ गया। मुझे कोई बुला रहा था क्या अभी? कोई, कोई पूछ के गया है मेरे को कुणाल सर कहाँ पे हैं? मुझे एक बच्चे की आवाज सुनाई दी, कह रहा है कि सर हिस्ट्री समझ नहीं आ रही, सर हिस्ट्री ने मिस्ट्री बना दिया है, सर जिंदगी बर्बाद हो गया, सर कुछ समझ नहीं आ रहा, सर सर दिमाग की बत्ती जला दो एक बार। तो भाई देखो मैं आ चुका हूं वापस से हमारे प्यारे प्यारे जुनूनियंस को मिलने। एक बार पीडब्ल्यूओपी हो जाए फटाफट से चार्ट के अंदर बच्चों, फटाफट आ जाओ, मार्क कर दो अटेंडेंस, क्योंकि कुणाल सर आपके आ, आ चुके हैं वापस। तो स्वागत है आपका तहे दिल से only on your amazing platform that is PW। ये है धमाकेदार रेवोल्यूशन एजुकेशन का, है ना? क्योंकि हम यहाँ पे बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम्स को सॉर्ट करने वाले हैं, बहुत सारे बच्चों के प्रॉब्लम्स को एकदम फाइंड आउट करके उसको एकदम ट्रबल शूट करने वाले हैं। तो मेरा ये बड़ा प्यारा सा बच्चा था, ये स्टूडेंट था अभी जो गया है, है ना, मेरे को उस, उसने आवाज लगाई कि सर हिस्ट्री समझ नहीं आ रहा, सर हिस्ट्री समझ नहीं आ रहा, सर हिस्ट्री ने जिंदगी दुखी कर दी है, सर कुछ तो उपाय बताओ, है ना। ऐसे यही सवाल बच्चे बहुत सारे बच्चों का है यहाँ पे, है कि नहीं? सर ये हिस्ट्री सर बहुत बड़ी मिस्ट्री है, सर बाबर ने क्यों लड़ाई की, किस लिए लड़ाई की, सर हमें जान के क्या करना, वो वाले राजा स्कर्ट पहन के लड़ाई कर रहे थे कि फ्रॉक पहन के लड़ाई कर रहे थे कि कुछ भी पहन के लड़ाई नहीं कर रहे थे, उससे हमें क्या करना भाई, है ना। आपके दिमाग में आता होगा, कभी कभी आता होगा बच्चे, खासकर मेरे दिमाग में भी आता था, पता है जब मैं हिस्ट्री पढ़ता था तो मुझे पहले स्टार्टिंग में हिस्ट्री बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। जल्दी जल्दी आ जाओ फटाफट से, तब तक बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, हम लोग कहानी अपनी स्टार्ट करेंगे आज की, तब तक फटाफट से बच्चे आ जाएं, है ना। हमारे जितने अमेजिंग बच्चे हैं जल्दी से जुड़ जाएं, उसके बाद हमारी आज फटाफट से हम लोग आज की कहानी को स्टार्ट करेंगे, शुरू करेंगे। हाँ तो मैं क्या बात कर रहा था अपने बचपन की, है ना। तो भाई मैं अपने बचपन की बात करता, बचपन से मेरा मतलब क्लास सिक्स और सेवन की।
मेरे को हिस्ट्री समझ में नहीं आती थी जब, ठीक है, मेरे को लगता था यार क्या बोरिंग सब्जेक्ट है ये, क्या बेकार का सब्जेक्ट है, मतलब घोड़े पे बैठो लड़ने चलो, शाम को आओ लड़ने चलो, दोपहर में आओ लड़ने चलो, खाना खाओ लड़ने चलो, कोई काम ही नहीं है लोगों के पास। मतलब हिस्ट्री में लड़ते जा रहे हैं लड़ते जा रहे हैं, हमको डेट्स याद करनी पड़ रही है। ये वाली लड़ाई कब हुई? राजा, मेरे को कभी कभी तो ऐसा लगता था राजा का मन हुआ, अरे सेनापति, अरे जी सरकार, अरे सेनापति बहुत बोर हो रहे हैं, कोई राज्य है क्या आसपास खाली जिससे लड़ाई की जा सकती है? आ, महाराज वो एबीसी राज्य खाली है, उसने आपको कल बदतमीज भी कहा था। हाँ हाँ सेना तैयार करो, चलो लड़ाई करते हैं चल के। बेमतलब में भाई जिंदगी में चिल चाहिए, थ्रिल चाहिए, बोर हो रहे हैं क्या करें, चलो लड़ाई करते हैं। सेनापति आज कहाँ युद्ध करना है? अरे ठीक है राजा जी, युद्ध तो आपने कर लिए, बट युद्ध की डेट कौन याद करेगा? युद्ध की डेट तो हमको याद करनी है, आपको क्या था? ये ऐसे विचार मेरे मन में चलते थे। एक थॉट मेरे मन में और आता था कि कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि राजा लोग तो पहले बड़े-बड़े ऐसा बड़ा टाइप का एकदम जो ड्रेस पहनते थे, बड़ी लंबी लंबी ड्रेस होती थी ना, साइड में उनके तलवार फंसाने का भी पूरा रहता था, बना रहता था, बट वो काफी लंबा सा कुर्ता होता था, बहुत लंबा होता था। तो मेरे एक माइंड में एक थॉट आता था ऐसे बैठे बैठे, मेरी हिस्ट्री की क्लास चल रही थी और मेरे दिमाग में यही बैटल पढ़ रहे थे पानीपत वगैरह का हम लोग, ठीक है, तो मेरे दिमाग में एक ही चीज चल रही थी कि कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि राजा जी के साइड में जो तलवार है वो उनकी ड्रेस में फंस गई हो। ऐसे सपोज करो घोड़े पे राजा जी चल रहे हैं, टपक टपक ऐसे करके चल रहे हैं और तलवार फंस गई कपड़े में, निकल ही नहीं रही है, तलवार चला ही नहीं पा रहे हैं राजा जी, और तब तक दुश्मन आके उड़ा गया। मैं सोचा कभी ऐसा नहीं हुआ क्या, मतलब history has lots and lots of questions in it and the answers to it as well, right? तो ऐसे ऐसे वियर्ड ख्याल मेरे जरूर आते थे दिमाग में जब मतलब क्लास में मैं बैठता था हिस्ट्री की। तुम्हारे दिमाग में कौन कौन से वियर्ड ख्याल आते हैं मुझे जरूर से बताओ, है ना। फिलहाल आज तुमको एक बेहतरीन यात्रा पे मैं लेके चल रहा हूं, एकदम मजा ही आ जाएगा तुमको। चैप्टर का नाम भले ही जो भी हो, चैप्टर का नाम है कि tracing changes through a thousand years, हजार साल में क्या-क्या बदलाव आए उसको आज देख लेते हैं। चलिए कोई बात नहीं बेटा, उसको भी देख लेते हैं, तो कोई ऐसे टेंशन की बात नहीं है, डरने की बात नहीं है। सर आपके साथ हैं, क्या करना है, क्या करना है, फोन की स्क्रीन को या जो भी चीज पे आप क्लास देख रहे हो उसको फुल स्क्रीन करना है, बाकी गेम्स के और व्हाट्सएप के सारे नोटिफिकेशंस बंद करने हैं, और मजेदार मूवी की शुरुआत हो चुकी है, उस मूवी को एंजॉय करना है। साथ में आप पॉपकॉर्न ले सकते हैं, जो भी मन करे वो खा सकते हैं, कुछ भी हेल्दी खा सकते हैं, कुछ भी पी सकते हैं, वो आपके ऊपर है। लेकिन बाकी डिस्ट्रैक्शंस को थोड़ी देर के लिए, अगले 35-40 मिनट्स के लिए बिल्कुल अपने से दूर कर देना है, ठीक है बच्चों। चलिए तो इसी के साथ करते हैं आगाज उस चीज का जिससे बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं, यानी कि चैन से सोना है तो जाग जाइए, सनसनी, ठीक है, तो चैन से सोना है तो जाग जाइए। आज की इस हिस्टोरिकल यात्रा में हम क्या पढ़ने वाले हैं भैया, कुछ तो पढ़ो, क्या हो गया, हमारी हिस्टोरिकल यात्रा चल नहीं रही। चलिए कोई बात नहीं, आज की हिस्टोरिकल यात्रा को हम थोड़ा शुरू करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए तो बहुत ही बढ़िया, हमारी हिस्टोरिकल यात्रा शुरू हुई है।
आज हम पढ़ेंगे न्यू और old terms के बारे में, Historians और उनके sources के बारे में, और हम बात करेंगे पॉलिटिकल और सोशल ग्रुप्स के बारे में और Region और religion के बारे में। चलिए बात करते हैं फटाफट से बच्चों। आपके सामने दो नक्शे हैं, हालांकि दोनों ही बहुत बुरे दिख रहे हैं, मुझे पता है ये चीज, थोड़े से अजीब से, थोड़े से बुरे बुरे से दिख रहे हैं, बट इन नक्शों के पीछे कुछ खासियत है। आपको पता है क्या खासियत है? देखिए पहला वाला जो नक्शा है, पहला वाला जो आपका मैप है, वो बड़ा ही ब्लर सा दिख रहा होगा, बड़ा अजीब सा दिख रहा होगा। ये 1154 का मैप है बच्चे, 1154 एडी का, समझ सकते हो कितना पुराना हो गया, ठीक है। 1154 एडी का ये मैप है, 1154 AD, let me write it down, 1154 AD का, राइट। इसको बनाया था बच्चे अल इदरीसी ने, एक अरबियन थे, तो अल इदरीसी का, अल इदरीसी का डिजाइन किया हुआ ये मैप है, अल इदरीसी, अल इदरीसी का डिजाइन किया हुआ मैप है, ठीक है। और इस मैप के अंदर अगर आप देखें तो बच्चे इंडिया का एक छोटा सा पोर्शन इन्होंने दिखाया है जो कि काफी उल्टा दिखाया है, यानी श्रीलंका को जो कि भारत के नीचे होना चाहिए ये वाले पार्ट को ये भारत के ऊपर ले गए, यानी नॉर्थ वाले हिस्से में, यानी अभी रावण से मिलना है तो उधर नॉर्थ जाना पड़ेगा इनके मैप के हिसाब से। बट उस टाइम की अगर हम बात करें बच्चे, 1154 की अगर हम बात करें, 1154, ठीक है। अब देखो बहुत सिंपल है, इंडिया का एशिया कप में क्या हुआ स्कोर, ये वाला मैप इन 1154, ऐसे याद करते हैं डेट्स। इंडिया का एशिया कप में क्या हुआ स्कोर, इदरीसी वाला मैप इन 1154, है कि नहीं। और ये जो मैप है बच्चे, ये एक फ्रेंच ने बनाया है, एक फ्रेंच कार्टोग्राफर थे, करीब 600 साल बाद सेवनटीन सेंचुरी के अंदर, अ, के आसपास इन्होंने डिजाइन किया है। कार्टोग्राफर जो होते हैं बेटा, वो जो लोग मैप बनाते हैं ना, नक्शा वगैरह डिजाइन करते हैं। तो इसमें आपको अपना इंडिया कुछ पहचाना पहचाना सा दिखेगा। हमारे रावण का घर थोड़ा सा नीचे है श्रीलंका वाले साइड पे, इधर आपके सी है, आपका बे ऑफ बंगाल है, इधर अरेबियन सी है। तो ये वो मैप है जो हमको थोड़ा सा पहचाना पहचाना सा लगता है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो कि 1100s वाले टाइम पे और यही कोई 1700s वाले टाइम पे दोनों नक्शों में कितना डिफरेंस आ गया है, है कि नहीं। बच्चे देखिए हिस्ट्री क्या है, इसको बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको समझाता हूं। इतिहास या हिस्ट्री बहुत सिंपल है। फॉर एग्जाम्पल पिछले वाले टेस्ट में तुम्हारे 50 में 5 नंबर आए, इतिहास है वो, हिस्ट्री है। कोई भी ऐसा इवेंट जो खत्म हो गया, अब पहले वाला टेस्ट था, पुराना वाला टेस्ट था, तुमने क्या किया, 50 में से तुम्हारे 5 नंबर आए, मात्र 5 नंबर। मम्मी ने कहा ए, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर जल्दी इधर आओ, ठीक है, तुम गए, मम्मी मम्मी मम्मी, अरे मम्मी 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 मारो मत, मम्मी मारो मत, मारो मत, मारो मत, ऐसे है ना। तो मम्मी ने मारा ही नहीं है, मम्मी का तो सिर्फ खौफ है तुम्हारे अंदर। तब तक अभी रुको तो मैं पापा को बताती हूँ, नहीं मम्मी पापा को मत बताना, मम्मी पापा को मत बताना, मम्मी अगली बार अच्छे नंबर ले आऊंगा, मम्मी प्लीज। पापा को फिर भी मम्मी बता ही देती है, है ना। तुम्हारे साथ हो जाता है प्रैंक, पापा कहते हैं हाँ बेटा कितना नंबर आए दिखाओ रिपोर्ट कार्ड दिखाओ जरा। तुम इतने मायूस से चेहरे को लेकर के जाते हो पापा के पास, ये तो पापा पापा मारोगे तो नहीं, पापा मारोगे तो नहीं, पापा बस पचास में पांच आए, बस पचास में पांच। पापा कहते हैं हाँ पचास में पांच आए तुम्हारे, ना मखूल, है ना। दैट मीन्स तुमको डांट देते हैं, है कि नहीं बच्चे। लेकिन इसमें इसमें एक, एक बड़ी खूबसूरत चीज छिपी हुई है, पता है क्या? तुम्हारे जितने भी सवाल गलत हुए, तुम्हारे जितने भी क्वेश्चन गलत हुए, तुम उनको दोबारा से प्रैक्टिस करोगे, अगले टेस्ट के लिए मेहनत करोगे और उसमें बढ़िया नंबर लेके आओगे। तो मान के चलो अगले टेस्ट में तुम्हारे 50 में से 45 आ गए, तो तुम्हारे पेरेंट्स भी खुश हो जाएंगे और तुम भी खुश हो जाओगे। लेकिन ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये तब पॉसिबल हुआ जब आपने पहले टेस्ट को, जो आपका इतिहास था, आपका हिस्ट्री था, उसको अच्छे से एनालाइज किया, उससे सीखा और अपने आप को इंप्रूव किया, है कि नहीं? जब बच्चे कोई पूछता है कि इतिहास क्यों जरूरी है या इतिहास क्यों पढ़ना चाहिए, हिस्ट्री क्यों पढ़नी चाहिए, मेरा भी कुछ आपके जैसा ही पर्सपेक्टिव था यार, बहुत बोरिंग सब्जेक्ट है, बहुत बेकार चीज है। लेकिन जब मैंने हिस्ट्री को पढ़ना स्टार्ट किया, है ना, जब मैंने देखा यार कि हिस्ट्री में क्या-क्या चीजें मिलती हैं और क्या-क्या चीजें आप सीख सकते हो, राइट, तो बच्चे उसको बहुत कुछ उसमें जानने को मिला। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं सारी चीजों को हटा करके पहला बैटल ले लेता हूं पानीपत का, 1526 का, ठीक है बच्चों। जब पहली लड़ाई हुई ना पानीपत की, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, आपको पता है बाबर की सेना में मात्र मैक्सिमम 25, 30, 35 हजार लोग थे, ज्यादा लोग नहीं थे। बाबर की सेना में सिर्फ इतने ही थे। इब्राहिम लोदी की सेना में करीब 1 लाख लोग थे। सोचो 1 लाख लोग और 30,000 लोग। जनरली अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि कौन जीतना चाहिए तो आप क्या कहोगे? सर ऑब्वियस सी बात है इब्राहिम लोदी, उसके पास 1 लाख लोग हैं। लेकिन जीता कौन? बाबर। क्यों? क्यों? उसका रीजन है, उसका रीजन यह है कि बाबर की टेक्नोलॉजी एडवांस थी, इब्राहिम लोदी की टेक्नोलॉजी पुअर थी, टेक्नोलॉजी पुरानी थी, है ना। इब्राहिम लोदी ने इंप्रूव नहीं किया, सीखा नहीं। लेकिन पहले बैटल ऑफ पानीपत के बाद से बहुत लोगों ने बहुत कुछ सीखा। उन्होंने ये सीखा कि भाई अगर लड़ाई जीतनी है, वॉर जीतनी है, तो अपने आप को मॉडर्नाइज करना जरूरी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इब्राहिम लोदी की आर्मी में मैक्सिमम हाथी थे जो कि स्लो थे, बाबर की आर्मी में घोड़े थे जो कि काफी फास्ट थे। बाबर ने गन पाउडर का यूज किया, कैनन का यूज किया, आग का, आर्टिलरी का यूज किया। इब्राहिम लोदी के पास वो टेक्नोलॉजी थोड़ी कम थी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बच्चे बाबर के पास नंबर ऑफ पीपल कम थे, लेकिन फिर भी उसकी स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी थी, तो वो लड़ाई जीत गया, है ना। तो इतिहास हमें क्या सिखाता है बेटा? इतिहास हमें यह सिखाता है कि आपने जो गलतियां की हैं, आपने जो पुराने टाइम में गड़बड़ की है, उसको आप कितना इंप्रूव कर पाते हो, कितना बेहतर कर पाते हो। अब जैसे इस मैप का देख लीजिए, अल इदरीसी ने एक नक्शा बनाया, जिस नक्शे के हिसाब से अगर आप भारत की ज्योग्राफी देखो तो पूरी ज्योग्राफी उल्टी है। यानी कि अगर इस नक्शे को हम फॉलो करें तो श्रीलंका भारत के साउथ में नहीं, भारत के नॉर्थ में दिख रहा है। लेकिन श्रीलंका कहां पड़ता है? भारत के साउथ में पड़ता है। फिर इस, इसको इंप्रूवमेंट होता गया, होता गया, होता गया, होता गया, होता गया। फिर आप सेवनटीन्थ सेंचुरी का जब आप नक्शा देखते हैं, जो कि एक फ्रेंच कार्टोग्राफर ने बनाया, तो उसने भारत में जो बच्चे श्रीलंका था उसको कहां पे रखा? साउथ में रखा।
है ना। चेंजेस आए, इंप्रूवमेंट आए बेटा, तो यही चेंजेस हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। अब बच्चों की समस्या आती है कि सर जो डेट्स आते हैं उनको हम कैसे याद करें। बेटा डेट्स का रैप सॉन्ग बना लो, डेट्स की राइम बना लो, डेट का गाना बना लो, डेट की पोएट्री बना लो, डेट्स याद हो जाएंगी। सर को डेट याद करनी होती है, हम तो ऐसे ही करते हैं भाई, सिंपल। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे याद करना है कि, अ, अ, फॉर एग्जाम्पल मुझे याद करना है कि भाई इंडिया को इंडिपेंडेंस कब मिला, सबको पता है हालांकि 1947 को मिला, ठीक है, लेकिन फिर भी एक राइम बनाने से इस चीज को बहुत आसानी से याद रखा जा सकता है, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। जैसे कि मैंने खाया नूडल्स में रेमन और इंडिया गॉट इंडिपेंडेंट इन 1947, है ना। तो ऐसे करके कुछ भी याद कर लो। जैसे नेपोलियन राजा कब बने फ्रांस के, 1804 में बने, तो मैंने विराट कोहली को याद कर लिया, विराट कोहली ने मारा 4, नेपोलियन बिकेम किंग इन 1804, है ना। तो इस तरीके से क्या किया बच्चे, मैंने राइम बना ली। तो आप भी ऐसे राइम बना सकते हो, बहुत बढ़िया तरीके से राइम बना सकते हो, है कि नहीं। चलिए तो देखो मेरे, मेरे नंबर तो आने, मैं टॉप करना एग्जाम में इस बार फिक्स, मेरा टॉप करना है एग्जाम में है इस बार fix. Republic Day of India is celebrated on January 26, है कि नहीं। कितना आसान है कि इस बार एग्जाम में टॉप करना है मेरा फिक्स, और Republic Day of India is celebrated on January 26। तो इस तरीके से राइम बना के, छोटी-छोटी राइम बना के आप डेट्स को याद कर सकते हैं। गाना बना लो, डेट्स को एक जगह लिख लो, फिर डेट्स का मस्त गाना बनाओ, मस्त सॉन्ग बनाओ, मस्त रैप बना लो, यो that's a date rap, ऐसे करके रैप बना लो और आराम से डेट्स आप याद कर सकते हो। सर अभी जब आपको पढ़ाएंगे आगे तो आपको डेट रैप भी बताऊंगा मैं, है ना। <laughs> तो कुछ इस तरीके से हम लोग डेट्स पे ध्यान दे सकते हैं। बच्चों जब हम चेंजेस की बात कर रहे हैं तो पहला चेंज हमने देखा कि दो नक्शों के बीच में, दो maps के बीच में कितना सारा वेरिएशन है, है कि नहीं। चलिए आगे बात करते हैं, लेट्स मूव फर्दर बच्चों, आगे बात की जाए थोड़ी सी। चलिए तो अगर हम आगे बात करें, let's talk about the new and old terminologies. देखिए फॉर एग्जाम्पल मेरा एक छोटा सा दोस्त है, मेरा एक जबरदस्त है, उसका नाम जो है वो है जैकी, है ना, उसका नाम जैकी है, जैकी, जैकी उसका नाम है, यानी कि ओरिजिनल नाम है, और उसको घर पे छोटे में जुक्कू बुलाते थे, जुक्कू, राइट। तो Jackie is the real name, Jackie, swag वाले जैकी भैया, राइट। बट उनका जो पुराना नाम था घर का वो क्या था, जुक्कू, जुक्कू भाई, ए जुक्कू इधर आओ जरा, है ना, मम्मी बुला रही है, ए जुक्कू क्या कर रहा है इधर आओ। तो जुक्कू भैया इधर आ गए, बट उनका नाम अभी जैकी है, तो जैकी के नाम से बहुत फेमस है वो। इसी तरीके से बच्चे हर एक जगह का एक नया टर्म होता है और एक पुराना टर्म होता है, है ना, बहुत सिंपल है। तो बच्चे अगर हम बात करें मेरे प्यारे से कंट्री हिंदुस्तान की, इंडिया की बात करते हैं, right, let's talk about Hindustan.
इस टर्म हिंदुस्तान के बच्चे बहुत सारे ओरिजिन्स हैं, बहुत सारे ओरिजिन्स हैं। हिंदुस्तान कह लीजिए, भारत कह लीजिए, इंडिया कह लीजिए, जो अलग-अलग नाम है बच्चे इसके, इसके मल्टीपल ओरिजिन्स हैं, मल्टीपल ओरिजिन्स, ठीक है। चलिए मैं आपको डिस्कस करता हूं, बीच-बीच में कुछ बहुत मजेदार फैक्ट्स भी बता पाऊंगा आपको, बहुत मजेदार फैक्ट्स बताऊंगा, ठीक है। तो ध्यान बना के रखना, कॉपी पेन को एकदम तैयार रखना और जो जो सर बताते जा रहे हैं उसको नोट भी करना। और सर ने आपके एनसीईआरटी को एकदम प्रॉपर नोट्स फॉर्मेट में यहाँ पे लेके आया हूं, ताकि जब बच्चे अपने कॉपी में इसको लिखे, अपने नोट्स बनाए तो बहुत आसानी से बना सकें। और आपको ये सारा पीपीटी, ये सारा नोट्स कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा भाई? PW App पे। तो अभी भी अगर प्ले स्टोर से पीडब्ल्यू का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो बेटा डाउनलोड करिए, रजिस्टर करिए, अपने बैच को सर्च करिए, Junoon Batch को सर्च करिए, बाय now का ऑप्शन दिखाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं देने आपको। क्लिक करिए, जितने भी क्लास के नोट्स हैं सब्जेक्ट के बच्चे आपको सारे के सारे वहीं मिल जाएंगे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है आपने, ठीक है बच्चों। चलिए हम बात करें हिंदुस्तान के। बच्चे अगर आप देखें ये जो वर्ड है हिंदुस्तान, ये स्टार्ट होता है इंदोस्तान से। इंदस नदी जो है वो भारत के टॉप मोस्ट पोर्शन से होकर निकलती है, ठीक है। मानसरोवर के पास वो नदी ओरिजिनेट करती है, उसका जन्म स्थान है, वहां से वो चलती है, वेस्ट की तरफ फ्लो करना स्टार्ट करती है, भारत के कश्मीर वाले रीजन से होकर के वो पाकिस्तान वाले साइड चली जाती है। तो पहले बच्चे जो एरिया उस इंदस नदी के नीचे के साइड पड़ता था, जो लोग रहते थे वहां पे, वो इंदोस्तान कहलाता था। स्थान मीन्स स्थान, रहने की जगह। इंदो आता है इंडस वर्ड से कि इंदस नदी के नीचे का जितना भी पोर्शन था वो आपका इंदोस्तान था, राइट। फिर ग्रेजुअली इस टर्म का मीनिंग चेंज होता गया। जैसे आज हम इसको as a country, as a देश के नाम से जानते हैं, पहले बच्चे एक देश के नाम से फेमस नहीं था, ये एक ज्योग्राफिकल एरिया था, एक ज्योग्राफी का पोर्शन था, एक ज्योग्राफिकल एरिया था जिसको आप हिंदुस्तान के नाम से जानते थे। जैसे आज हम लोग एक कंट्री के नाम से जानते हैं, एक प्रॉपर नेशन के नाम से जानते हैं, जिसकी एक सरकार है, जहां के लोग हिंदुस्तानी कहलाते हैं, इंडियंस कहलाते हैं, है ना। हमारे एक प्रॉपर सिस्टम है, एक प्रॉपर कल्चर है। तो पहले बच्चे सिर्फ इस पॉलिटिकल स्टैंड पे भारत को नहीं जानते थे, हिंदुस्तान को नहीं जानते थे, यानी एज अ कंट्री हिंदुस्तान नहीं कहलाता था, बट एक ज्योग्राफिकल क्षेत्र था, एक ज्योग्राफिकल रीजन था जिसको आप हिंदुस्तान कहते थे, राइट। देखते हैं एक बार, विटनेस करते हैं। देखिए जो टर्म हिंदुस्तान है बच्चों, ये India is known as India, modern state, आज के जमाने में इसको भारत कहते हैं, इंडिया कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं, पॉलिटिकल टर्म्स, राइट। लेकिन अगर हम बात करें सबसे पहली बात थर्टीएथ सेंचुरी में मिनहाज उस सिराज जो थे, Historian थे ये भी, ठीक है, अपने टाइम के तेरहवीं शताब्दी के, यानी 1200 से लेकर के 1300 के बीच का जो साल है, मिनहाज उस सिराज Historian थे, इन्होंने लिखा है, इन्होंने नोट किया है अपने काम में, पर्शियन में लिखते थे बच्चे, पर्शियन भाषा में लिखते थे, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जो पंजाब, हरियाणा, और गंगा और यमुना के बीच की जमीन है, ठीक है, Punjab Haryana, P H Ganga Yamuna, P H G Y, यानी पंजाब हरियाणा गंगा और यमुना के बीच की बच्चे जो जमीन है वो कहलाती है आपका हिंदुस्तान एरिया। इन्होंने उस टाइम पे इनको यूज किया था as a place that is under Delhi सल्तनत, यानी इन्होंने बच्चे मिनहाजुस सिराज ने, ये दिल्ली सल्तनत के टाइम के Historian थे, इन्होंने क्या किया था बच्चे, उस पर्टिकुलर Region को हिंदुस्तान कहा था जो उस टाइम पे दिल्ली सल्तनत के आसपास आता था। कौन सा Region है? हड़प्पा, पंजाब हरियाणा का दूध वाला दही वाला खाना, और गंगा, गंगा मैया तो भाई बहुत फेमस है, और अपनी यमुना। तो गंगा यमुना के बीच का Region और पंजाब दे भंगड़ा दे ढोल और हरियाणा दे दूध दा खाना, ठीक है। तो भाई हरियाणा का खाना, पंजाब दे ढोल और गंगा और यमुना के बीच का जो Region था, जितना हमारे दिल्ली सल्तनत के अंडर आता था बच्चे, है ना, दिल्ली के सुल्तान के रूल के अंडर आता था, उसको इन्होंने हिंदुस्तान कह के रेफर किया था। चलिए कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अब क्या होता है बच्चे कि धीरे-धीरे जैसे दिल्ली सल्तनत की जमीन बढ़ती गई, उसका किंगडम बढ़ता गया, एरिया बढ़ता गया, वैसे वैसे और एरियाज हिंदुस्तान में इंक्लूड होने लगे। यानी आप ये कह सकते हैं जो हिंदुस्तान वर्ड है उसका पहले एरिया सिर्फ पंजाब हरियाणा गंगा और यमुना के बीच के एरिया तक लिमिटेड था, लेकिन जैसे जैसे दिल्ली सल्तनत का साम्राज्य बढ़ता गया, किंगडम बढ़ता गया, इस हिंदुस्तान वर्ड का, ये जो ज्योग्राफिकल वर्ड था, इसका मीनिंग भी और बड़ा होता चला गया, है ना। लेकिन उस टाइम पे बच्चे तो दक्षिण भारत था, साउथ इंडिया, उसको ये इस पर्टिकुलर टर्म में इंक्लूड नहीं करते थे। कौन इंक्लूड नहीं करता था? दिल्ली सल्तनत के जो Historians थे, जो वहां के आर्टिस्ट थे, जो पोएट्स थे, वो हिंदुस्तान के अंदर साउथ इंडियन वाले पार्ट को इंक्लूड नहीं करते थे उस जमाने के हिसाब से, right. It never included the southern India part. अच्छा, अगर अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी की बात करें, बाबर आया है आपका 1526 में प्रॉपर तरीके से भारत, जब भारत आकर के उन्होंने अपना राज्य स्थापित किया, राइट, तो वो कहलाता है आपका अर्ली सिक्सटींथ सेंचुरी। जब भी हम सिक्सटींथ सेंचुरी की बात करें या सेवनटींथ की बात करें तो आप समझ जाना, अगर मैं सिक्सटींथ सेंचुरी कह रहा हूं तो मैं बात कर रहा हूं 1500 से लेके 1600 के बीच के जितने भी साल हैं वो कहलाते हैं सिक्सटीन सेंचुरी, ठीक है। अर्ली की अगर मैं बात कर रहा हूं तो अर्ली मतलब 1500 से लेके 1550 के बीच का एरिया, ठीक है। लेटर जब मैं कहूंगा लेटर तो मतलब 1550 के बाद से 1600 तक के बीच के ईयर, तो कहलाएंगे लेटर सिक्सटीन सेंचुरी, ठीक है। ऐसे होता है बच्चे। तो जो आपको कहा गया है ना, जैसे सेवनटीन्थ कहा गया है, तो उससे एक नंबर पीछे लेके चलो। जब मैं कहूं सेवनटीन्थ तो मतलब सर बात कर रहे हैं 1600 से लेके 1700 के बीच के ईयर्स की, ठीक है। तो बच्चे इस तरीके से हम लोग डेट्स को समझते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं।
बाबर ने हिंदुस्तान को यूज किया था, Babur use the term Hindustan. अच्छा, बाबर कौन सी डायनेस्टी से था? बाबर जो था बेटा वो मुगल एम्पायर था, मुगल डायनेस्टी से था, ठीक है। सल्तनत में कौन थे? दिल्ली के सुल्तान थे। आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोधी, जिसको बाबर ने हराया था 1526 में, है ना, 1526 में। कोहली ने मारा 6, बाबर डिफीटेड इब्राहिम इन 1526। तो 1526 में पानीपत की युद्ध में उन्होंने हराया पहले पानीपत की युद्ध में और मुगल एम्पायर को स्टैब्लिश किया। फिर बाबर ने जो था बच्चे हिंदुस्तान वर्ड का यूज यहाँ की ज्योग्राफी, यहाँ के कल्चर और यहाँ के लोगों को, यानी यहाँ के जो लोग हैं उनका जो कल्चर है, यहाँ के जो पेड़ पौधे हैं, इसको डिस्क्राइब करने के लिए उन्होंने हिंदुस्तान वर्ड का यूज किया, राइट। एंड फोर्टीन सेंचुरी के बच्चे एक पोएट हुए हैं, बड़े फेमस पोएट हुए हैं, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को तूते हिंद भी कहते हैं, है ना मजेदार बात। अमीर खुसरो को तूते हिंद भी कहते हैं, that is parrot of India भी कहते हैं, है ना। तो इनको टाइटल मिला है, बहुत बेहतरीन पोएट थे। तो इन्होंने जब वर्ड यूज किया था हिंद यूज किया था, राइट। चलिए, तो इन्होंने भी बच्चे जो है बहुत सिंपल सी बात है, जो वर्ड हिंद यूज किया था वो भारत के कल्चर को डिपिक्ट करते हुए किया था, यानी जो ज्योग्राफिकल Region है, है ना, ज्योग्राफिकल Region में फिर से बात कर रहा हूं, एक कंप्लीट कंट्री नहीं है अभी भी, सिर्फ ज्योग्राफिकल क्षेत्र है जिसमें कई सारे रीजन्स आ रहे हैं जिसको हम हिंद कह रहे हैं या हिंदुस्तान कह रहे हैं, ठीक है। तो बाबर ने यहाँ के लोगों और कल्चर को भी इंक्लूड कर लिया था, बट दिल्ली सल्तनत में वो चीज इंक्लूडेड नहीं थी, ठीक है। अच्छा, अमीर खुसरो का एक बड़ा ही खूबसूरत सा शेर है, मतलब, अ, कश्मीर को लेकर के पर्शियन में, राहे फिरदौस फिर रूहे जमी आस्तो, अमी आस्तो, अमी आस्तो, अमी आस्तो, यानी अगर कहीं धरती पे स्वर्ग है तो वो यही है, यही है और यही है। ये कश्मीर को लेकर के उन्होंने बड़ा खूबसूरत सा पोएट्री लिखा था अमीर खुसरो ने, जिनको हम पैरेट ऑफ इंडिया भी कहते हैं और तूते हिंद के नाम से जानते हैं, ठीक है। तूते हिंद, हिंद यहाँ पे ज्योग्राफी को और कल्चर को डिनोट कर रहा है, राइट। चले, तो ये खूबसूरत सा ट्रांजिशन देखा बच्चों हमने of Hindustan, of India, right. चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, लेट्स मूव फर्दर। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा सवाल है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टर्म है, है ना, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टर्म है, फॉरेनर। आप कभी ताजमहल घूमने जाइए या कहीं भी इंडिया के फेमस टूरिस्ट प्लेस पे जाओ और आप किसी गोरे इंसान को देख लो, अल्टीमेट गोरे, कुछ बच्चे हमारे बड़े एक्साइट हो जाते हैं, मम्मी मम्मी फॉरेनर, बच्चे बच्चे भी एक्साइट होते हैं, पेरेंट्स भी एक्साइट हो जाते हैं कई बार तो, आहा वाह फॉरेनर है, फॉरेनर है, अंग्रेज है, फॉरेनर है, चलो फॉरेनर के साथ सेल्फी लेते हैं, ऐसे चीज, से पनीर, से टिक्का तंदूरी, है ना। बेचारा फॉरेनर कंफ्यूज है, भाई क्या हो गया, बोले जा रहे हो तुम, है ना। कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोग बोलते हैं अरे फॉरेनर, चलो उसके साथ सेल्फी लेते हैं। तो बच्चे ये जो टर्म है फॉरेनर, ये ओवर द इयर्स ना बहुत चेंज हो गया है, बहुत चेंज हो गया है। आज फॉरेनर का मतलब क्या है? जो आपके देश का नहीं है। सिंपल सी लैंग्वेज, सिंपल सी लैंग्वेज। फॉरेनर का मतलब क्या होता है? एलियन का मतलब क्या होता है? एलियन वो नहीं जादू धूप, ये एलियन नहीं। एलियन का मतलब है जो अनजाना हो, जो स्ट्रेंजर हो, जिसको आप जानते ना हो, जो कहीं और से हो, आपके कंट्री से ना हो, आपके स्टेट से ना हो, बिल्कुल कहीं बाहर से, वो आपके लिए एलियन है। सिर्फ वही नहीं जो दिखा देते हैं हॉलीवुड मूवीज में जादू, एलियन आ रहा है, मार रहे हैं, तो वही एलियन नहीं है। एलियन टर्म का मतलब होता है जो बाहर वाला हो, कोई बाहर का हो जिसको आप नहीं जानते। सेम वे फॉरेनर बच्चे आज की टर्मिनोलॉजी में अगर मॉडर्न दिन की हम लोग बात करें तो फॉरेनर का मतलब क्या होता है? कोई ऐसा इंसान जो आपके देश का नहीं है, आपके देश को बिलोंग नहीं करता। जैसे इंडियन है बच्चे, हम लोग भारतीय हैं, हम किसी दूसरे देश में जाएंगे तो उनके लिए हम फॉरेनर हैं बेटा। तो दूसरे देश के लोग भारत में आ रहे हैं तो वो हमारे लिए फॉरेनर हैं। बट पहले फॉरेनर का मीनिंग ये नहीं होता था। पहले फॉरेनर का मीनिंग होता था बच्चे, ठीक है, बहुत सिंपल टर्म है, आज इसका मतलब है जो इंडियन नहीं है। पहले फॉरेनर का मतलब मेडिवल पीरियड की बात करें थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी की, तो कोई भी ऐसा स्ट्रेंजर जो कि किसी दूसरे गांव का है, किसी दूसरे शहर का है, किसी दूसरे ज्योग्राफिकल रीजन का है, वो आपके लिए फॉरेनर था। आज ऐसा नहीं होता कि आप एक गांव का आदमी अगर दूसरे गांव में चला जाए तो उसको फॉरेनर कहा जाए। नहीं भाई, वो फॉरेनर नहीं है, क्योंकि वो इसी इंडिया का पार्ट है, इसी एक देश का पार्ट है, ठीक है। फॉरेनर वो होगा जो इस देश का ना हो। लेकिन पहले जमाने में ऐसा नहीं होता था। पहले जमाने में क्या होता था बेटा कि फॉरेनर कोई भी वो इंसान था जो आपके गांव का नहीं है, आपके समाज का नहीं है, आपके सोसाइटी का नहीं है। That person can be called as a foreigner, right. Hindi में इसको हम परदेसी भी कहते हैं, पर्शियन में इसको कहते हैं अजनबी, दैट मींस स्ट्रेंजर। तो आप नहीं जानते थे पहले के टाइम पे, आपके गांव के हो सकता है और दूर दराज के इलाके से हो, तो उसको भी हम फॉरेनर कहते थे। लेकिन आज ऐसा नहीं है बच्चे, अगर मैं दिल्ली से कहीं और सिटी में चला जाऊं तो लोग मुझे फॉरेनर नहीं समझेंगे, है ना। लोग कहेंगे अरे ठीक है आप दिल्ली से आए हो, ओके, हम एक ही देश के निवासी हैं, हम कहीं भी जा सकते हैं पूरे कंट्री में। लेकिन अगर मैं आज इंडिया से स्पेन चला जाऊं तो वहां पे I will be a foreigner to the Spanish people. और स्पेन से अगर मेरा दोस्त भारत आ जाए तो वो भारत में क्या कहलाएगा? फॉरेनर कहलाएगा। तो इस तरीके से हमने देखा कि एक वर्ड हिंदुस्तान कितना चेंज हुआ और दूसरा वर्ड फॉरेनर कितना ज्यादा चेंज हुआ, राइट बच्चों। चलिए बात करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे एक बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही बढ़िया सा, बहुत ही उम्दा सा सवाल है। मैंने बहुत बार, बहुत बार बैटल ऑफ पानीपत रिपीट किया, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत रिपीट किया है अपने एक्सप्लेनेशन में, आपके डिस्कशन में बच्चों। तो अब आप बताओ मुझे, पहला प्रथम पानीपत का बैटल कब हुआ था?
आपकी कमेंट सेक्शन में टाइम स्टार्ट होता है आपका right now, right here. Come on let's get started बच्चों, फटाफट से स्टार्ट करते हैं यहाँ पे आज का खेला। बताओ मेरे को पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था वो कौन से ईयर में हुआ था? Your time starts right now. Tick tick one, tick tick two, tick tick three, tick tick four, tick tick five, tick tick six, tick tick seven, tick tick eight. Wow, I can not wait, यानी अब मैं वेट नहीं कर सकता। भाई तुम्हारे आंसर आ गए हैं भाई, क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया भाई, बहुत सही, बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हो तुम लोग। करेक्ट आंसर क्या है बच्चों यहाँ पे? करेक्ट आंसर है 1526, यानी सब कुछ है फिक्स। पानीपत का फर्स्ट बैटल 1526 है कि नहीं? तो बहुत आसान था बच्चों, बहुत आसान था। चलिए अभी तक की कहानी समझ में आई, हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हम लोग, डिस्कशन कर रहे हैं सर के साथ, मूवी देखते हो आप लोग, हम लोग मूवी देख रहे हैं, है ना। अब अब बात करते हैं हिस्टोरियन के sources की। देखो किसी चीज के बारे में जानने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो चाहिए। मुझे कैसे पता चला कि पानीपत का युद्ध 1526 में हुआ, या मुझे कैसे पता चला कि ताजमहल शाहजहां ने बनाया और मैंने नहीं बनाया? मुझे कैसे पता चला कि हुमायूं का जो हुमायूं नामा है, जो उसकी बायोग्राफी है, वो गुलबदन बेगम ने लिखी है, है ना, उनकी सिस्टर ने लिखी है। मुझे कैसे पता चला? मैं ये भी तो कह सकता हूं कि अरे वो जो बच्चा प्यार से हंस रहा है उधर बैठा हुआ, वही बच्चा, वही बच्चा, आ उसी ने हुमायूं नामा लिखा है। मैं कह सकता हूं ना, कोई क्रेडिबिलिटी तो होनी चाहिए बच्चों, है ना। तो बच्चे वो क्रेडिबिलिटी कहलाती है आर्कियोलॉजिकल sources, यानी जिससे हमें इतिहास का पता चले। फॉर एग्जाम्पल अभी तुम लोग क्लास 7th में आ गए हो, बट मैं कैसे मान लूं कि तुमने क्लास L K G, U K G, 1 2 3 4 5 6 भी पढ़ा है, मैं कैसे मान लूं? तो मुझे मानने के लिए क्या करना पड़ेगा? तुम्हारा रिपोर्ट कार्ड है मेरे पास क्लास 6 का, क्लास 5 का, तुम्हारी नोटबुक्स होंगी कुछ क्लास 5 और 6 की जिसमें तुम्हें वेरी गुड मिला होगा, है ना। वेरी गुड एक अलग ही लेवल का स्वैग है, मतलब मेरे को लगता है कि वेरी गुड जब टीचर देती थी ना, हम लोग बावले हो जाते थे, ओए भाई, ओ भाई वेरी गुड मिला भाई, ओ भाई ये तेरे को तो गुड मिला है भाई, मेरे को वेरी गुड मिला है भाई, समझ रहा भाई। तो अलग ही रोला है अपना, अलग ही एकदम स्टाइलिंग चल रही है, है कि नहीं? तो बच्चे ऐसा ही है, मेरे को ये जानने के लिए कि तुम 6th में कैसा पढ़ते थे, कैसा परफॉर्म करते थे, कितना वेरी गुड मिला है, तुम्हारी नोटबुक्स देखनी पड़ेंगी, तुम्हारा रिपोर्ट कार्ड देखना पड़ेगा, है ना। तो वो मेरे लिए सोर्स है, है कि नहीं बच्चे? मेरे लिए सोर्स है तुम्हारे बारे में जानने के लिए कि मैं तुम्हारे बारे में कैसे जान सकता हूं, ऐसे जान सकता हूं। ऐसे जब हम इतिहास की बात करते हैं, जब हम, हम लोग बात करते हैं बच्चे हिस्ट्री की, तो हमारे पास भी बहुत सारे sources हैं, संसाधन हैं, जिसके थ्रू हम जान सकते हैं बच्चों कि अच्छा ऐसा हुआ होगा, है ना। पहले के जमाने में बच्चे क्या होता था कि पहले के जमाने में पत्थरों पे जो राजा थे, जैसे अगर मैं बात करूं गुप्ता एज की टाइम की, समुद्रगुप्त के टाइम की, आपने लास्ट क्लास में पढ़ा है, यानी कि लास्ट 6th क्लास में आपने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी है, तब समुद्रगुप्त के बारे में अगर हम बात करें, अशोक के बारे में बात करें, तो उन्होंने क्या किया, पिलर्स यानी जो पत्थर के खंबे हैं उसके ऊपर कुछ कुछ लिखवा दिया था, इंस्क्रिप्शन जिसको आप कहते हैं, है ना। तो वो जो लिखी हुई पिलर्स थे, जब हम लोग को मिले, हमने उनको डिकोड किया, उनकी लैंग्वेज को समझा, तब हमें पता चला कि अच्छा ये वाले राजा ने ये किया था। ऐसे बहुत सारे फोर्ट्स हैं बच्चों, किले हैं, महल हैं, जिनकी दीवारों पे बहुत कुछ लिखा हुआ है, वहां से हमें पता चलता है कि अच्छा ये वाले राजा ने ये काम करवाया था। तो वो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, हमारे sources हैं। फिर बहुत सारी किताबें हैं पुराने पुराने Historians की, है ना, पुराने इतिहासकारों की, जो अपने जमाने में अपने राजा के बारे में लिख गए। बहुत सारी पोएट्रीज हैं, बहुत सारे ग्रंथ हैं जिनमें काफी सारी चीजें लिखी गई। तो बच्चे क्या है, ये उस टाइम के जो लोग थे उन्होंने बताया कि उस जमाने में ऐसा ऐसा हुआ था, फिर उन चीजों से हमने सीखा और इंप्रूव किया, राइट। ये है बच्चे हिस्ट्री का यूटिलिटी। तो अलग-अलग sources हमको मिलते हैं, जैसे सिक्के मिले, कॉइन्स मिले, है ना, फॉर एग्जाम्पल कॉइन्स मिले हमें, इंस्क्रिप्शन मिले, मॉन्यूमेंट्स मिले। साउथ इंडिया चले जाइए, बहुत सुंदर सुंदर टेम्पल्स हैं, सन टेम्पल है ना, बहुत सुंदर सुंदर टेम्पल्स है, लिंगराज टेम्पल है। तो उस जमाने के जो आर्किटेक्चर था, वहां का जो टेम्पल का जितना आर्किटेक्चर है, उससे हमें पता चला कि भाई राजा किस तरीके से टेम्पल्स बनवाते थे, क्या कंस्ट्रक्शंस करवाते थे, कौन-कौन से युद्ध लड़े, कई बार तो वो भी लिखा हुआ है कई सारे महल में। तो ये सारी चीजें हमको बताती हैं कि आपके इतिहास में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। ये हमारे sources हैं बेटा, ये हमारे आर्कियोलॉजिकल sources हैं, राइट। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल एक, अ, बात करते हैं बहुत ही प्यारी सी। पहले क्या होता था बच्चों, भोजपत्र होता था। भोजपत्र मतलब एक पत्ता होता है, एक ट्री होता है बच्चे, उसका पत्ता काफी बड़ा सा होता है, तो उस पर कई बार ऋषि मुनि लिख दिया करते थे। लेकिन दिक्कत ये थी कि जब वो पत्ता सूख जाता था तो वो डिस्ट्रॉय हो जाता था, यानी खत्म हो जाता था, मिट जाता था, ठीक है। जब पेपर का इन्वेंशन हुआ, चाइना के अंदर पेपर पहली बार स्टार्ट हुआ था प्रिंट होना, ठीक है। तो जब बच्चों पेपर का इन्वेंशन हुआ, पहले क्या था, लकड़ी के, लकड़ी के ऐसे बड़े-बड़े ब्लॉक्स होते थे, उस पर डिजाइन बना देते थे या लेटर बना देते थे, और उसको ऐसा इंक में डुबो के पेपर पे फट से ठप्पा मारते थे, ठीक है, ऐसे छप जाता था वो। जब वो छप जाता था तो उस हिसाब से वैसी बुकें बनती थी, ठीक है। फिर धीरे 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 क्या हुआ, इसमें एडवांसमेंट आने शुरू हुए, थोड़ी बेहतर बुकें आनी शुरू हुई। तो हिस्ट्री जैसे जैसे रिकॉर्ड होती गई हमें पता चलती गई। भारत के अंदर मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो थे, मैन्यूस्क्रिप्ट्स, ठीक है, मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या होती हैं, किताबें होती हैं बहुत ही बेसिक टाइप के पेपर की। कई बार मैन्यूस्क्रिप्ट्स पत्तियों पे भी लिखे जाते हैं, है ना, बड़े-बड़े पत्ते होते हैं, उनके ऊपर जो थे उस जमाने में जो राइटर्स होते थे वो लिख दिया करते थे। फिर उन्होंने बहुत संभाल के कैरी करना पड़ता था क्योंकि वो बहुत नाजुक होती हैं और कभी भी टूट सकती हैं। तो पत्ता सूख जाएगा तो क्या होगा बेटा, टूट जाएगा, है ना। तो जब पेपर थोड़ा सा चीप, चीप से थोड़ा सा यानी कि एक्सपेंसिव से थोड़ा सस्ता होना शुरू हुआ, तो ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी इनकी क्वालिटी भी इंप्रूव हुई।
लेकिन क्या है कि बच्चों ये हाथ से लिखी जा रही हैं, हाथ से, है ना, तो इतना ईजी तो है नहीं कि बहुत सारी कॉपीज बनाई जाएं या ओरिजिनल चीज को प्रिजर्व किया जाए। तो क्या होता था कि बहुत सारे लोगों को पार्ट टाइम बेसिस पे हायर किया जाता था। एक मेजर बुक थी और उस मेजर बुक से वो लोग कॉपी कर करके और किताबें बनाते थे, उसकी कॉपीज बनाते थे, ठीक है। तो बच्चों होता क्या है, जब आप किसी चीज से कॉपी करो, जैसे आप कई बार अगर बोर्ड से भी कॉपी कर रहे हो तो आप गलती कर सकते हो, ह्यूमन एरर है, बहुत कॉमन है कि बोर्ड पे तो सही लिखा है बट जब तुम लिख रहे हो अपने अंदाज में तो कई बार उसको गलत भी लिख सकते हो या गलती कर सकते हो। तो बच्चे Historians को जानने के लिए एक ही टॉपिक की मल्टीपल मैन्यूस्क्रिप्ट्स पढ़नी पड़ी, क्योंकि हर मैन्यूस्क्रिप्ट में कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हैं। जब अलग-अलग लोग किसी चीज को लिखेंगे तो अपने तरीके से लिखेंगे और अलग तरीके से लिखेंगे। तो कभी भी जब इंफॉर्मेशन गैदर करनी होगी तो जो भी इंसान बच्चे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहा है वो अलग-अलग sources को पढ़ेगा, एनालाइज करेगा, फिर किसी बात को वो आगे रख पाएगा। तो ऐसे ही कुछ हालात हमारे मैन्यूस्क्रिप्ट्स के साथ भी हैं, राइट। जब पेपर काफी चीप हो गया और काफी इजीली अवेलेबल होने लगा तो बच्चे बहुत सारी चीजें लिखी गई, होली किताबें लिखी गई, लेटर्स लिखे गए, टीचिंग्स लिखी गई संत महात्मा की, बहुत सारे रिक्वेस्ट लिखे गए, राइट। तो इस तरीके के बच्चे बहुत सारी चीजें हमको देखने को मिलती हैं। मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो कि वेल्दी यानी रिच लोगों ने खरीदी, राजाओं के पास थी, ठीक है, तो राजाओं से उनकी जनरेशन को पास ऑन होती गई, है ना। जैसे मैं राजा था, मेरे बाद मेरा बेटा राजा हुआ होगा, उसके बाद कोई उसका आने वाला राजा हुआ होगा, तो जो मेरी चीजें थी वो पास ऑन होती चली गई। और मॉडर्न टाइम्स में जब Historians को मिली तो उन्होंने बड़े संभाल के उसको वर्ल्ड के सामने पेश किया, है ना। लाइब्रेरीज के अंदर मिल गई बच्चों बहुत सारी। उस टाइम पे प्रिंटिंग प्रेस तो थी नहीं, है ना, जब बहुत पुराने जमाने में प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी। प्रिंटिंग प्रेस कब बनी है बच्चों? 1498 में। 1498 में यूरोप के अंदर गुटेनबर्ग जो थे उन्होंने सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस बनाई थी, लेकिन भारत के अंदर वो अभी तक नहीं आई थी। भारत के अंदर प्रिंटिंग प्रेस प्रॉपरली आना स्टार्ट हुई है आपके अराउंड 1500, 15 1600 के बीच में। पोर्तुगीज जो थे, पुर्तगाली लोग जो थे, वो पहली बार भारत में प्रिंटिंग प्रेस लेके आए थे, ठीक है। एडिशनल बता रहे हैं सर आपको, बहुत सारी चीजें बताएंगे, बहुत सारी चीजें है ना जो आपके बुक में भी कभी-कभी नहीं होंगी। तो भारत के अंदर जो प्रिंटिंग प्रेस है ना, प्रिंट करने वाली जो मशीन है, छापने वाली मशीन है, वो सबसे पहले पुर्तगाली लोग लेके आए थे, पोर्तुगीज लेके आए थे, ठीक है, बैक इन 15 1600 के आसपास। उससे पहले क्या था कि लोग हायर किए जाते थे, वो मेजर किताब से, मेन बुक से कॉपी करके अलग-अलग कॉपीज बनाते थे, है ना, डुप्लीकेट बनाते थे। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं बच्चों इसी में। Let's talk about this.
तो क्या होता है बच्चों, जब आप स्क्राइब्स को हायर करते हैं, जब आपने लोग हायर कर रखे हैं जो मेन से कॉपी कर रहे हैं, तो क्या होगा उससे कॉपी के करने के चक्कर में एरर बहुत होता है। जैसे आप एग्जाम में अगर अपने दोस्त से कॉपी करते हो तो बेटा उसके बाद भी पूरा सही नहीं लिखते, क्योंकि थोड़ा समझ आता है और थोड़ा समझ में नहीं आता। तो जो तुम्हारी समझ में आता है तुमने उससे कॉपी किया। Reema was a very good girl, she went to her nephew's house for her birthday party and then after that suddenly this happened. अब this happened के बाद तुम देख ही नहीं पाए, तो तुमने अपनी कहानी जोड़ दी। And Reema got the cake, she ate the cake and came back happily. हालांकि रीमा के साथ कुछ और ही कहानी हो गई थी वहां, रीमा वहां पे गिर पड़ी थी, उसकी चोट लग गई थी, लेकिन तुमने रीमा की बर्थडे पार्टी सक्सेसफुल करा दी। तो इस तरीके की बच्चे एरर्स बहुत कॉमन है जब आप कॉपी करते हैं। तो एरर्स मैन्यूस्क्रिप्ट्स के अंदर भी कॉमन थी, इसलिए बच्चों करेक्ट डेटा फाइंड करने के लिए बहुत बार Historians को, इतिहासकारों को अलग-अलग sources को पढ़ना पड़ता है to come at a conclusion, right. चलिए, Authors also revise the chronicles at various times. For example, Ziauddin Barani की अगर हम बात कर लें, दिल्ली सल्तनत के काफी ही बड़े ही मजेदार जो थे ये Historian थे। जियाउद्दीन बरानी ने अपने काम को 1356 में लिखा पहली बार और फिर उसको रिवाइज किया 2 साल बाद, ठीक है। मतलब 1356 में एक बुक लिखी, फिर उनको लगा कि नहीं यार इसमें चेंजेस होने चाहिए, फिर उन्होंने दो बार, दो साल बाद इसको रिवाइज करके एक नई बुक लिखी। तो बच्चे ये भी काफी ज्यादा डिस्टॉर्टेड है। तो आप ये कह सकते हैं इंफॉर्मेशन तो है हमारे पास, बट इंफॉर्मेशन की जो क्रेडिबिलिटी है, कितना बढ़िया है, कितना झूठ है, कितना सच है, वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं क्वेश्चनेबल है, क्वेश्चन मार्क है। और पहले ये भी होता था बच्चे, जो इतिहासकार होते थे, जो पोएट्स होते थे, वो राजा के दरबार में रहते थे और राजा के दरबार में रह के राजा की बुराई तो करेंगे नहीं, तो राजा के बारे में बहुत अच्छा अच्छा छाप देते, राजा जी हमारे चक्रवर्ती राजा हैं। भले ही राजा जी धोती उठा के भाग गए थे, है ना, कुत्ता पीछे लग गया था राजा जी के एक बार, राजा जी ऐसे धोती उठा के भागे, लेकिन नहीं, उन्होंने लिखा है बाहुबली है हमारे राजा, बहुत बढ़िया है। राजा जी को पता नहीं कि नहीं है वो, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल है। तो इस तरीके की चीजें भी बच्चे आपको हिस्ट्री में देखने को मिलती हैं कहीं ना कहीं, राइट। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं यहाँ पे बच्चे। ओवर द इयर्स हमने क्या क्या पढ़ा अभी तक, एक क्विक क्विक सा रिवीजन। हमने देखा कि terms कैसे चेंज हुए, हिंदुस्तान के बारे में पढ़ा हमने, फॉरेनर टर्म के बारे में पढ़ा। फिर हमने पढ़ा कि हमको sources कहाँ से मिले, हमने पढ़ा कि इंस्क्रिप्शंस होते हैं, है ना, बुक्स होती हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती हैं, ये सारी चीजें तो हमको पता चलता है कि क्या-क्या हिस्ट्री में हुआ है। फिर हमने क्या पढ़ा बच्चों कि इनमें भी कई कई प्रॉब्लम्स हैं, एरर्स हैं या फिर मिस्टेक्स हैं, है ना।
अब इन पिछले हजार सालों के अंदर जो हम, जिसका हम पूरा जर्नी ट्रैवल कर रहे हैं यहाँ पे बेटा, क्या हो रहा है कि बहुत सारे सोशल इकोनॉमिकल चेंजेस आ रहे हैं, पॉलिटिकल चेंजेस आ रहे हैं, समाज बदल रहा है। समाज में पहले जहां पे एक नॉर्मल राजा हुआ करते थे, है ना, उससे एक बड़ा सा साम्राज्य बना, एक बड़ा किंगडम बना, फिर उससे कोई नई टाइप की सरकार, नई टाइप की गवर्नमेंट। ऐसे ही बच्चे जब व्यापार यानी ट्रेड जो है बढ़ना शुरू हुआ, अलग-अलग लोग जगह के लोग जब हिंदुस्तान वाले साइड पे आना शुरू हुए तो अपने साथ नई-नई चीजें लेकर के आए, है ना, कॉफी लेकर के आए, टी लेकर के आए। जैसे फॉर एग्जांपल कॉफी, मैं सर का एक बहुत मजेदार वीडियो अगर नहीं देखा तो आप जरूर से देखिएगा उसको, आप ही के चैनल पे मैंने बताया कि कॉफी भारत में कौन लेके आया। एक्चुअली एक लेबर हुआ करते थे, किसान हुआ करते थे जो देश के बाहर काम करते थे, वो अपने साथ कॉफी के जो बीन्स थे ना, कॉफी के जो सीड्स होते हैं, वो लेकर के आए थे। उनका नाम था बाबा बुदान। यमन से वो कॉफी की सीड्स लेके आए थे और भारत में नीलगिरी में उन्होंने उसको प्लांट कर दिया था, उसका प्लांटेशन लगा दिया था। तो वहां से भारत में कॉफी की शुरुआत हुई, राइट। तो इस तरीके से बहुत सारी चीजें हैं बच्चे जो आपको देखने को मिलेंगी, जो इंडिया के अंदर आई, हिंदुस्तान के अंदर आई और हिंदुस्तान से बाहर भी गई, लोगों वर्ल्ड तक गई, है ना। तो इस तरीके के मल्टीपल चेंजेस हैं जो इन पिछले हजार ग्यारह सौ साल में हमने एक्सपीरियंस किया है, राइट। अगर हम बात करें स्पेशली 700 और 1750, ये जो हजार साल की हिस्ट्री है, scales and variety of developments have been there, ठीक है। बहुत सारे मोमेंट्स पे नई नई टेक्नोलॉजीज आई हैं, जैसे पर्शियन व्हील, बच्चे कुछ इस तरीके का दिखता है पर्शियन व्हील, मैं आपको लिख देता हूं यहाँ पे, आप कंफ्यूज नहीं होंगे ताकि पर्शियन व्हील, ठीक है। तो पर्शियन व्हील का काम क्या था बच्चे, इसको चलाते थे, है ना, यानी कि जनरली अटैच कर दिया जाता था गाय भैंसों के, भैंस या बैलों के, तो जब मूव करते थे ये चरखा चलता था और इससे पानी जो है बच्चे ऊपर की तरफ खेतों में डाला जाता था, ठीक है। ऐसे बकेट्स करके लगे होते थे, तो पानी जो था यहाँ से पानी भरता था और खेतों की तरफ इसका छिड़काव होता था, यानी एग्रीकल्चर में काफी हेल्पफुल था, ठीक है। इसी के साथ बात करें कॉफी, कॉफी की कहानी मैंने अभी आपको बताई कि कॉफी कैसे इंडिया में आई है। तो बच्चों इस तरीके के बहुत सारे इन्वेंशंस थे। स्पिनिंग व्हील हो गया हमारा, चरखा जिसको कहते हैं, वो भारत में आया, है ना, भारत में इन्वेंट हुआ कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे इन्वेंशंस हैं बच्चे, बहुत सारी चीजें हैं जो भारत के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर आपको देखने को मिलती हैं और वर्ल्ड में देखने को मिलती हैं, राइट। नए नए टाइप के खाने पीने, कॉर्न हो गया, कॉर्न जैसे अमेरिका में बहुत फेमस था, आज इंडिया में बहुत फेमस है। चिलीज हो गई अलग अलग टाइप की, चाय हो गई, कॉफी हो गई, पास्ता हो गया, नूडल्स हो गया, इस टाइप की चीजें भारत में आई हैं बेटा, बाहर से आई हैं, है ना। तो इस टाइप की सारी चीजें आप देखिए, मॉडर्न टाइम्स में पिज्जा हो गया, पास्ता हो गया, बर्गर हो गया, कहाँ हो गया? इंडिया में थोड़ी था ये, तो बाहर से ही तो आया है। जब बाहर से लोग भारत आए, बाहर से लोग हिंदुस्तान आए, उन्होंने भारत में इंट्रोड्यूस किया, लोगों को मजा नहीं लाइफ आ गया और लोग खाने लगे। आज भी कहते हैं ना, मम्मी मम्मी चीज बस पिज्जा चाहिए डोमिनोज का, आहा भूख लगने लग गई मेरे को तो। खैर छोड़ो, डिस्ट्रैक्शन नहीं होना है, डोमिनोज का पिज्जा क्लास के बाद खाएंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
तो बच्चों जब लोग आने शुरू हुए, अलग-अलग लोग आए, अलग-अलग धर्म भारत के अंदर आए, है ना, जब क्रिश्चियन मिशनरीज क्रिश्चियनिटी का प्रचार करते हुए भारत के अंदर आए, है ना, तो उन्होंने क्रिश्चियन धर्म को यहाँ पे लाइक प्रोपोगेट किया, फैलाया। इस्लामिक रूलर्स, जब तो इस्लामिक रूलर्स भारत के अंदर आए, उन्होंने मुस्लिम धर्म को, इस्लाम धर्म को भारत में फैलाया, है ना। इस तरीके से बच्चे गुरु नानक जी जो थे उनसे सिखिज्म स्टार्ट हुआ। तो अलग-अलग लोगों ने बच्चे अलग-अलग कल्चर जो है वो भारत के अंदर दिए हैं और उसके, उसका रिजल्ट आपको दिखता है कि बच्चे आज इंडिया इतना कल्चरली रिच है, multiple culture, multiple food, multiple type of people हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, है कि नहीं? चलिए तो इसी के साथ भाई आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे सवाल है मेरे आपके से। It was a period of great mobility as people traveled long distances. Subcontinent held immense wealth and possibilities for people to carve a fortune. बहुत ही सिंपल है, बहुत ही मजेदार बात है। देखो भारत के अंदर यूरोपियंस क्यों आए, उसका सिंपल सा सरल सा जवाब है क्योंकि वो लालची थे। फैक्ट है। भारत बच्चे एक ऐसा देश था, हिंदुस्तान एक ऐसा देश था जिसके पास नेचुरल वेल्थ बहुत ज्यादा थी, यानी यहाँ पे पहाड़, नदियां, फॉरेस्ट, ये जो नेचुरल रिसोर्स थे ना बहुत ज्यादा थे। यूरोपियंस के पास टेक्नोलॉजी थी, पैसा था, क्योंकि वो भारत से, इंडिया से एडवांस थे, काफी एडवांस थे अपने टाइम पे। उनको लगा कि क्यों ना हम इस एडवांसमेंट का फायदा उठाएं, अपने पैसे की पावर का फायदा उठाएं और भारत पे, अफ्रीका पे, इन जगहों पे जाके कब्जा जमा लें। तो आए तो भारत से ट्रेड करने थे, बट उन्होंने देखा कि भारत के जो राजा हैं वो टेक्निकली इतने एडवांस नहीं है, प्लस आपस में थोड़ी सी यूनिटी भी कम है, तो इसका फायदा उठाया उन्होंने और अपना राज्य स्थापित किया। यहाँ पे पुर्तगालियों ने कुछ हिस्से पे कब्जा किया, फ्रेंच ने कुछ हिस्से पे कब्जा किया, ब्रिटिशर्स ने तो बाद में पूरे भारत पे ही कब्जा कर लिया। यानी इनकी कहानी ऐसी है कि एक मालिक बैठा है बाहर, उसका ऊंट खड़ा है, ऊंट को ठंड लग रही है, वो कह रहा हूं मालिक अंदर आऊं क्या? तो मालिक कह रहा है कुंडी मत खड़काओ, थोड़ा सा अंदर आओ, यानी कि मतलब आराम से टेंट के अंदर थोड़ी अपनी गर्दन कर लो। फिर ऊंट को और ठंड लगी, कहता है मालिक ठंड लग रही है, अंदर आऊं क्या? मालिक ने कहा ठीक है भाई कैमल आ जाओ तुम अंदर, मेरा बड़ा साथ देते हो। फिर आधा कैमल घुस गया। फिर उसके बाद उसने कहा मालिक ठंड और लग रही है, पीछे की तरफ और अंदर आऊं क्या? तो मालिक ने कहा ठीक है भाई कैमल आ जाओ। तो कभी कैमल अंदर घुस गया और मालिक बाहर हो गया। तो मालिक की तो सैड लाइफ हो गई। उसके बाद कैमल ने नहीं बोला मालिक से मालिक आओ ना अंदर, ठीक है। तो भाई मालिक जो है वो अंदर नहीं जा सकते कि मालिक को भगा दिया इसने। तो ऐसे ही हुआ भारत के साथ भी, जो यूरोपियंस आए उन्होंने इंडियन रूलर्स को डिस्प्लेस किया, ब्रिटिशर्स ने आके भारत पे ही कब्जा जमा लिया और भारतीयों को बाहर करना शुरू कर दिया, राइट। तो ये सारे चीजें बच्चे हमको देखने को मिलते हैं। तेरहवीं शताब्दी की अगर मैं बात करूं, थर्टीन सेंचुरी की, तो एक नया ग्रुप आपको भारत के सामने आता हुआ दिखता है, हिंदू ग्रुप है, इसको हम राजपूत कहते हैं, ठीक है। राजपूत जो टर्म है बच्चे वो निकला हुआ है राजपुत्र से। राजपुत्र का मतलब होता है राजा का पुत्र, यानी सन ऑफ अ रूलर, ठीक है। अपने, अ, अगर हम राजपूत की बात करते हैं बच्चे, तो राजपूत ने क्षत्रिय, क्षत्रिय ग्रुप को ये क्लेम करते हैं, they claim the Kshatriya group. Kshatriya कौन होते हैं? जो वॉरियर क्लास के होते हैं ना, जो कि युद्ध करते हैं, लड़ाई करते हैं, सोसाइटी को प्रोटेक्ट करते हैं। राजपूत बच्चों भारत के अंदर एक ऐसा ग्रुप था, एक ऐसा जबरदस्त ग्रुप था जिसने इंडिया को इंटैक्ट करने का सपना देखा था, भारत को एकजुट करने का सपना देखा था। प्रॉब्लम सिर्फ एक बात की थी बच्चों, प्रॉब्लम छोटी सी यही थी कि यहां पे क्या था कि थोड़ी थोड़ी यूनिटी आपस में इनमें नहीं थी, जिसका फायदा उठाया बहुत सारे मुस्लिम रूलर्स ने, दिल्ली सल्तनत के, मुगल एम्पायर के और बाद में ब्रिटिशर्स ने। राजपूत किंग से अगर हम बात करें तो भाई राणा सांगा की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, महाराणा प्रताप की बात करते हैं, पृथ्वीराज चौहान की बात करते हैं। पृथ्वीराज चौहान तो बच्चे बहुत अमेजिंग थे। पृथ्वीराज चौहान इतने मजबूत राजपूत रूलर थे कि अगर पृथ्वीराज चौहान बैटल नहीं हारते, दो बैटल्स हुई हैं उनकी मोहम्मद गोरी के साथ तरेन के अंदर, तरेन एक जगह है बच्चे, क्षेत्र है, तो पहली बैटल तो पृथ्वीराज जीत गए, ठीक है, दूसरी बैटल में पृथ्वीराज हार गए। उसका रीजन था क्योंकि उनको अपने ही लोगों का सपोर्ट नहीं मिला था बहुत जगह पे, ठीक है, किसी दिन डिस्कस करेंगे पृथ्वीराज जी की कहानी। बट अगर पृथ्वीराज बच्चे वो बैटल नहीं हारते ना, दिल्ली सल्तनत यहाँ पे स्थापित नहीं होता। राजपूत इतने स्ट्रॉन्ग रूलर्स थे, तो they claim themselves from Kshatriya clan. Kshatriya मतलब जो वॉरियर क्लास है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों जब हम आगे बढ़ते हैं, राजपूत हिस्ट्री डोमिनेट करती है भारत को 11वीं शताब्दी से, यानी इलेवेंथ सेंचुरी से थर्टींथ सेंचुरी तक। आपको देखने को मिला कि अगर राजपूत जो थे बेटा वो बहुत स्ट्रांग थे और दिल्ली, आगरा, राजस्थान इस एरिया को जो है ना पूरा कंट्रोल करके रखते थे, राइट। आपने बहुत सारी मूवीज भी देखी होंगी बॉलीवुड में, तो हालांकि बच्चे जो मूवीज में दिखाते हैं वो एग्जैक्ट हिस्ट्री कभी भी नहीं है, तो प्लीज उनके पे मत जाइएगा कि ऐसा मूवी में हुआ था। मूवी में बहुत चीजें चेंज कर देते हैं, कंप्लीटली चेंज कर देते हैं, है ना। तो जो मूवी वाली हिस्ट्री है बच्चे वो एग्जैक्ट हिस्ट्री नहीं है। सर की इस क्लास में तुमको मस्त कहानी सुनने को मिलेगी। तो हम लोग क्या बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं राजपूत की, ठीक है। So they claim to be Kshatriya status, they were soldiers and commanders as well. सिर्फ रूलर्स ही नहीं थे बच्चों, बट सोल्जर्स भी थे, कमांडर्स भी थे। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि पृथ्वीराज चौहान की आर्मी में बड़े बढ़िया बढ़िया बहादुर बहादुर कमांडर्स थे जो आर्मी को लीड करते थे, आगे से लीड करते थे। इवन अगर हम बात करें मुगल एम्पायर जो अकबर हैं, और अकबर की भी कोर्ट में, अकबर के दरबार में, राज्य में बहुत सारे राजपूत किंग्स ऐसे थे जो काफी अच्छी प्रोफाइल्स पे थे, अकबर के साइड से लड़ते थे, ठीक है। जैसे राजा, अ, मान सिंह की आप बात कर लीजिए, वो मुगल आर्मी को लीड करते थे, ट्रस्टेड जनरल थे अकबर के। तो बच्चों बहुत सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी about the Rajput empire. They were courageous, they were brave, है ना, डरते नहीं किसी से, तो चिंता को नाक की नोक पे रखे वो राजपूत, है ना।
जो हाथ में रेत लेकर समुंदर से दौड़ लगा ले, शर्त लगा ले, वो राजपूत। तो भाई राजपूत जो हैं बच्चे अपने आप में बहुत ग्लोरियस पास्ट लेके चलते हैं, बहुत ब्यूटीफुल इनके फोर्ट्स हैं आपको देखने को मिलेंगे। चित्तौड़ का किला कभी लाइफ में टाइम मिले, कभी चांस मिले तो चित्तौड़गढ़ जरूर देख के आइए, घूम के आइएगा, है ना। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के बाद जो सबसे बड़ी वॉल बनी पूरे वर्ल्ड में वो बच्चे चित्तौड़ के अंदर है, तो that is very very famous, है ना। चलिए, Extreme valor and great sense of loyalty are the contribute qualities that are attributed to Rajputs by poets and bards. इसके अलावा मराठा, सिख, जाट, अहोम, कायस्थ, ये भी काफी इंपॉर्टेंट बच्चे ट्राइब्स थी जिन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन में काम किया है, मिलिट्री में काम किया है। मराठास ने भी बच्चे एक एकजुट भारत बनाने का सपना देखा था। हालांकि मराठा पावर्स भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी ब्रिटिश के आगे जो है ना, ब्रिटिश की चालाकी के आगे थोड़ी सी कंफ्यूज हो गई, but Marathas were also very very strong. तो हमने देखा बच्चों क्या क्या देखा अभी इस पूरे ग्रुप के अंदर। वी टॉक्ड अबाउट राजपूत, हमने बात की मराठास की, सिखिज्म की हमने देखा कि किस तरीके से गुरु नानक जो थे उन्होंने सिखिज्म स्टार्ट किया। फिर हमने देखा कि कौन-कौन से रूलर्स जो थे वो भारत के अंदर आए हैं। तो it has been a journey, आप मेरे साथ एक यात्रा कर रहे हो। मेरे को भी लग रहा है कि जैसे मैं आपके साथ टाइम के थ्रू चलता चला जा रहा हूँ, वॉक करता चला जा रहा हूँ, बस समय में कहीं ना कहीं हम चल रहे हैं, कहीं खो से गए हैं, है ना। चलिए समय को कंटिन्यू रखते हैं, आगे बात करते हैं। आपके लिए एक लास्ट सवाल जरूर आएगा मेरे पास। समय में थोड़ा सा, थोड़ा सा खोते जाएंगे, थोड़ा सा आगे बढ़ते जाएंगे, है ना। फिर हम लोग इस कहानी को, इस मूवी को बहुत लंबा नहीं लेके जाएंगे, क्योंकि बाबू मोशाय मैं हमेशा कहता हूं कि पढ़ाई मजेदार होनी चाहिए लेकिन लंबी नहीं। तो इस समय के चक्र को आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों। बहुत सारे बच्चे जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, है ना, बहुत सारे फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, यानी ट्राइबल लोग, ट्राइबल लोग जो लोग जंगलों में रहते हैं, जंगल पे डिपेंड करते हैं। जब ब्रिटिशर्स भारत आए तो उन्होंने देखा कि जंगल जो है भारत के बच्चे, उनमें काफी पोटेंशियल है, यानी जंगल की लकड़ी काट के वो बेच सकते हैं, ब्रिटिश, अ, जो ब्रिटेन है उसकी मदद कर सकते हैं, वहां पे डेवलपमेंट कर सकते हैं। क्योंकि उन्होंने क्या किया था, ब्रिटेन के तो जंगल उड़ा दिए थे, काट डाले थे सारे के सारे, है ना, यूज कर डाले थे इंडस्ट्रीज बनाने में, इंडस्ट्रीज के हेल्प में। तो उनको लगा भारत के जो एकदम थिकली पॉपुलेटेड जंगल है, इतना खूबसूरत जंगल है, इनको काट के अपना जो नुकसान हुआ है ना उसकी भरपाई की जाए। तो भाई इन्होंने आकर के क्या किया, भारत में आकर अलग-अलग लॉज बना दिए, जो लोकल लोग हैं उनको जंगलों से भगा दिया, जिनकी पूरे जीवन जंगल पे डिपेंड करता है। तो जब इनकी हैबिटेट चेंज हुई, जब इनके रहने का जगह चेंज हुआ, तो उनको अपनी आदतों में भी चेंजेस लाने पड़े। अब ये जंगल पे डिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि जंगल में जाएंगे तो ब्रिटिश पकड़ लेंगे, पनिशमेंट देंगे इनको, है ना। तो ये लोग, कई सारे लोग जो थे वो एग्रीकल्चर करने लगे। कुछ लोगों ने गाय, भेड़, ब-, बकरियां पालनी शुरू कर दी, उससे जो भी प्रोडक्ट्स निकलते थे उसको बेच करके ये अपनी लाइफ चलाते थे। तो बच्चे जब हैबिटेट चेंज हुई, जब रहने की जगह चेंज हुई, तब इनकी जो आदतें थी, जो इनकी प्रैक्टिसेस थी, उसमें भी चेंजेस आने शुरू हुए, राइट। देखिए।
Extension of agriculture faster and more complete in some areas. Those who remained started to till their lands and became peasants. Peasants का मतलब होता है बच्चे फार्मर्स यानी कि किसान। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। कुछ के पास जो जमीनें थी बच्चे वो काफी बढ़िया थी। कुछ लोग जो है जमीन के साथ अपनी गाय भैंस भी चराते थे ताकि इनका जो शॉर्टेज है वो पूरी तरीके से पूरा हो सके, राइट। तो जब सोसाइटी चेंज हुई, लोगों को जातिज में या फिर सब कास्टों में डिवाइड किया गया, तो उनके ऑक्यूपेशन के बेसिस पे समाज में इनको रैंक किया जाता था, जिसको आप कास्ट भी कहते हैं, जाति कहते हैं। जैसे ब्राह्मण का काम है पूजा करना, भगवान की पूजा अर्चना करना, क्षत्रिय का काम है समाज की रक्षा करना, वैश्य का काम था ट्रेड करना, बिजनेस करना, ठीक है, और एक शूद्र का काम था सफाई करना, यानी सोसाइटी का मेंटेनेंस करना, साफ सफाई को मेंटेन करना। तो इसको हम जाति कहते हैं, जाति कह सकते हैं, English में कास्ट कह सकते हैं, राइट। तो इनके ऑक्यूपेशन के बेसिस पे इनको जातियों में डिवाइड करने लगे लोग। एंड पहले तो ये सिर्फ जॉब के बेसिस पे थी, लेकिन बाद में because of this division लोगों के प्रति आपस में बहुत सारे भेदभाव आना शुरू हो गए, जो कि समाज के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे। रूल्स एंड रेगुलेशंस बनने लगे, है ना, और इन रूल्स एंड रेगुलेशंस को मैनेज करने के लिए बड़े लोगों का एक ग्रुप बनाया गया जो एज और एक्सपीरियंस में बड़े थे, और इनके ग्रुप को कई बार हम जाति पंचायत भी कहते थे, कास्ट पंचायत भी कहते थे। फिलहाल अभी इंडिया में ऐसी कोई जाति पंचायत अलाउड नहीं है, भारत का संविधान कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता, लेकिन पहले के जमाने में इस तरीके की जाति पंचायत होती थी जो कि डिसीजंस लेती थी अपने समाज या जाति से जुड़े। चलिए, बहुत सारे स्टेट्स हैं बच्चे साउथ के, जैसे कि आपके चोलाज हो गए, चेराज हो गया, पांड्याज हो गए, है ना। अगर नॉर्थ में बात करें तो तुगलक हो गए दिल्ली डायनेस्टी के, मुगल एम्पायर के मुगल राजा हो गए। तो उन्होंने अलग-अलग बच्चे बदलाव के समाज के अंदर रिलीजन्स को लेकर के, समाज के रहने को लेकर के, ठीक है, अलग-अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं बच्चों सोसाइटी में फॉर्म आउट किए हैं, ठीक है। अगर फॉर एग्जाम्पल एक संस्कृत प्रशस्ति है, प्रशस्ति मतलब एक तरीके से आप पोएट्री याद कर सकते हैं, ठीक है, जो मुगल एम्पायर घियासुद्दीन, जो दिल्ली सल्तनत के एम्पायर, अ, एम्परर जो थे घियासुद्दीन बलबन को काफी ज्यादा प्रेस करती है, ठीक है, दैट उनका जो एम्पायर था वो बंगाल, जिसको उस समय पे गौड़ क्षेत्र कहते थे, बंगाल से लेकर के अफगानिस्तान तक फैला हुआ था, right, and included all of the South India. तो साउथ इंडिया को पहले ज्योग्राफिकल वे में द्रविड़ क्षेत्र कहते थे। क्या कहते थे बच्चे? द्रविड़ कहते थे, राइट, द्रविड़ एरिया, राइट बच्चों। तो एक संस्कृत पोएट्री है, संस्कृत इंस्क्रिप्शन है जो गियासुद्दीन बलबन के साम्राज्य को बताता है कि इनका साम्राज्य बंगाल से लेकर अफगानिस्तान तक फैला हुआ था। आप सोच सकते हैं कितना बड़ा रहा होगा, राइट। बहुत सारे अलग-अलग रीजन्स के लोग थे। गौड़ मतलब बंगाली, बंगाल रीजन के लोग, ठीक है। फिर आपके आंध्रा रीजन के, केरला, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात के, ठीक है। तो बच्चों ऐसा बताती है जो संस्कृत प्रशस्ति है कि इतने रीजन्स के लोग गियासुद्दीन बलबन की आर्मी के आगे घुटने टेक देते थे, यानी जब देखते थे तो भाग जाते थे। बट ये कितना सच है कितना झूठ है बच्चे, ऑब्वियसली बात है अलग-अलग sources पे डिपेंड करेगा। एक संस्कृत में लिखी गई इंस्क्रिप्शन ऐसी बात करेगी, कोई और इंस्क्रिप्शन मिलेगा बच्चों जो कहीं ना कहीं आपको कुछ और बताता होगा। तो बहुत सारे Historians इसको काफी ज्यादा झूठ भी मानते हैं कि बढ़ा चढ़ा के लिखा गया है। हाँ, गियासुद्दीन बलबन का एम्पायर बड़ा था, पर ऐसा भी नहीं था कि आर्मी जो है देखते ही भागती होगी, तो ये थोड़ा सा एग्जैजरेटेड है। तो हिस्ट्री में बच्चों, history is always based on assumptions and findings, मतलब जो लोगों ने एक्सपीरियंस किया, जैसा किया वैसा लिख दिया, कई बार राजा की बड़ाई में लिख दिया, तो ये सारी चीजें मिलती गई हैं। इसको रिफाइन करके पढ़ना, एनालाइज करना, ये Historians का काम है, राइट। चलिए 700 एडी तक अगर मैं बात करूं, बाय 700 एडी बहुत सारे ऐसे रीजन्स हैं जिनके पास काफी अपनी लैंग्वेज थी, अपना एक कल्चर था और जिनको एक प्रॉपर राजा रूल करते थे। जैसे साउथ इंडिया में जाएं बच्चे तो जो पुरानी लैंग्वेजेस हैं, तमिल से निकली हुई लैंग्वेजेस हैं, वो बड़ी कॉमन थी पूरे साउथ इंडियन रीजन में, है ना। कोई तमिल बोलता है, कोई तेलुगु बोलता था, कोई आंध्र कन्नड़ बोलता था, कोई मलयालम बोलता था, बट ये they were the group of South Indian languages, Dravidian languages, तो ये काफी कॉमन थी और इसी से मिलते जुलते इनके कल्चर थे। तो बाई 700 एडी तक अगर हम बात करें या उससे आगे की बात करें बच्चों, तो धीरे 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 ये डिस्टिंक्शंस जो थे, ये अलग-अलग स्पेशलिटीज जो थी वो आपको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। काफी बार इनमें बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स भी हुए, जैसे चोलास में, खलजीज में, मुगल्स में, है ना। एंड व्हाट हैपेंड बच्चों, जो इनके एम्पायर थे, खासकर जो बड़े-बड़े एम्पायर हैं, खिलजी डायनेस्टी हो गया। खिलजी डायनेस्टी बच्चों नॉर्थ से स्टार्ट होता था और डेक्कन रीजन तक जाता था, ठीक है। खिलजी हो गया, तुगलक का एम्पायर बहुत बड़ा था, चोलास का एम्पायर बहुत बड़ा था। तो इस तरीके के जो रीजन्स थे बच्चे, वो सिर्फ एक एक एरिया में कंसंट्रेटेड नहीं थे, बल्कि मल्टीपल एरियाज को एक कंबाइन करते थे और इस कॉम्बिनेशन के चलते जो कल्चर था बच्चे, वो अलग-अलग लोगों का कहीं ना कहीं अलग-अलग डायरेक्शंस में जाता गया, मिक्स होता गया। And that is the reason we find multiple cultures today in the country, है ना। चलिए, मुगल एम्पायर बच्चे एटीन सेंचुरी में डिक्लाइन हो जाता है और जब मुगल एम्पायर टूटा, जो कि बहुत बड़ा एम्पायर था, है ना, नॉर्थ से लेके काफी सारे साउथ तक के एरियाज को कवर करता हुआ, तो जब मुगल एम्पायर टूटा उसके बाद बहुत सारे छोटे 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 राज्य बन गए, छोटे छोटे किंगडम्स बन गए, है ना बच्चों। चलिए, तो हम कहानी को आज एंड करेंगे बहुत जल्दी तरीके से, बहुत मजेदार तरीके से। रिलीजन्स के बारे में बात करते हैं बच्चे, बहुत सारे चेंजेस हिंदुइज्म में आए, हिंदू धर्म के अंदर बहुत सारे चेंजेस आने शुरू हुए, है ना, नए नए भगवान की वर्शिप स्टार्ट हुई। अगर हम बात करें ब्राह्मण समाज का इंपॉर्टेंस काफी बढ़ गया क्योंकि वो भगवान के बहुत क्लोज थे। बहुत से ऐसे राजा थे जो ब्राह्मण्स की बहुत रिस्पेक्ट करते थे, है ना, और जिसके चलते इनका समाज में जो कंट्रोल था वो भी काफी ज्यादा बढ़ गया बच्चों, है ना।
ब्राह्मण जो थे they earned respect because they were very knowledgeable in terms of Sanskrit. Sanskrit भाषा का अच्छा ज्ञान था, साथ ही साथ ये भगवान की पूजा अर्चना करते थे, इनका जो काम था वो भी बहुत ज्यादा रिस्पेक्टेड माना जाता था सोसाइटी में। इसके चलते बच्चे बहुत बार ऐसा भी हुआ कि इन्होंने बहुत ज्यादा कंट्रोल किया है पावर्स को इनडायरेक्टली, है ना। चलिए, अनदर मेजर डेवलपमेंट था was the idea of bhakti movement. अब क्या होता था बच्चे, ब्राह्मण्स कई बार ऐसे रिचुअल्स बता देते थे जिसको करने में हर कोई कॉमन आदमी बहुत सक्षम नहीं था। तो उस ऐसे टाइम पे भक्ति मूवमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट था। इस्लाम के अंदर सूफिज्म एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट था जो एक भगवान की रिजिड वर्शिप से फ्रीडम दिलाता था। वो कहता था कि अगर भगवान को आपको पाना है, आपको गॉड की सेवा करनी है, तो उसके लिए आप लोगों की सेवा करिए, जरूरी नहीं है कि अगर आप इतने यज्ञ करेंगे तो ही गॉड प्रसन्न होंगे। तो भक्ति मूवमेंट के कबीर दास जी, है ना, कबीर दास जी का दोहा बड़ा फेमस है, काके लागू दो खड़े, अ, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो कर-, बर-, ये हमारे कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु भी खड़े हैं और गोविंद भी खड़े हैं, भगवान भी खड़े हैं, किसके पैर पहले छुए जाएं? तो कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु का दर्जा ऊपर है और गुरु और भगवान समान है, क्योंकि गुरु ने ही बताया है कि भगवान कौन है, गोविंद कौन है, है ना। तो गुरु ही ज्ञान का बोध कराते हैं, गुरु ही ज्ञान से आपका परिचय कराते हैं। तो इस तरीके से जो थे बहुत खूबसूरत बातें बच्चों भक्ति सेंट्स ने समझाई लोगों को, भक्ति सेंट्स ने बताई लोगों को, राइट। तो लोग जो थे बच्चे भक्ति मूवमेंट से, सूफी मूवमेंट से काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस थे, एंड जिसके चलते नए नए रिलीजन जो थे वो भारत में आने शुरू हुए। फॉर एग्जाम्पल कुरान जो थी सेवन सेंचुरी एडी के अंदर आपको भारत में मिलनी शुरू होगी। इस्लाम का जो था बच्चे प्रीचिंग, जो प्रसार था, जब मुस्लिम रूलर्स भारत के अंदर आए, जब सल्तनत स्टैब्लिश हुई भारत में ट्वेल्थ सेंचुरी के अराउंड, तब वहां पे इस्लाम जो था काफी तेजी से भारत, भारत में बढ़ने लगा। फिर जब क्रिश्चियन मिशनरीज आए, जब क्रिश्चियनिटी के जो प्रचारक थे वो भारत में आए, तो उन्होंने क्रिश्चियनिटी को डेवलप किया। तो ब्रिटिशर्स के आने के बाद से क्रिश्चियनिटी और स्प्रेड हो गई, राइट बच्चों। तो बहुत सारे चेंजेस हैं जो आते चले गए, राइट। चलिए, मुस्लिम्स के अंदर भी बच्चों बहुत सारे डिविजन्स हैं। एक शिया ग्रुप है और आपका सुन्नी ग्रुप है। जैसे हिंदुइज्म के अंदर बहुत सारी कास्ट है, वैसे मुस्लिम्स में डिवीजन है। शिया मुस्लिम्स मानते हैं कि जो प्रॉफिट मोहम्मद के सन इन लॉ थे वो अली थे, एंड वही जो है वो मेजर लीडर हैं इस्लामिक कम्युनिटी के। हालांकि अगर हम सुन्नी की बात करें तो सुन्नी कहते हैं कि भाई जो खलीफा हैं, खलीफा बच्चे पूरे इस्लाम के हेड माने जाते हैं, ठीक है। खलीफा जो थे वो इस्लाम के हेड माने जाते थे। तो सुन्नी कहते हैं जो खलीफा हैं और उनके बाद आने वाले जो खलीफा हैं जो इस प्रोफाइल पे काम करेंगे वही इस्लाम के हेड हैं। बाकी जो शिया मुस्लिम्स हैं वो कहते थे कि जो मोहम्मद के सन इन लॉ थे अली, वो इस्लाम के हेड हैं। तो दोनों का मानना अलग अलग है, हालांकि रिलीजन सेम है इस्लाम, लेकिन दोनों का जो बच्चे कॉन्सेप्ट है, दोनों, दोनों की थिंकिंग है वो काफी डिफरेंट है, है ना। तो एक रिलीजन के अंदर भी आपको काफी डिफरेंसेस मिलते हैं।
अलग अलग स्कूल्स थे बच्चे लॉ के, हनाफी लॉ था, शाफी लॉ था, ठीक है। थियोलॉजी मतलब जब आप धर्म के बारे में पढ़ाई करते हो तो धर्म के अंदर भी बच्चे अलग अलग स्कूल्स हैं। जैसे हिंदुइज्म में भी बच्चे अलग अलग स्कूल्स हैं फिलोसफी के, है ना, जिसमें अलग अलग फिलोसफी बताई गई है, जीवन के अलग अलग चीजें बताई गई हैं। तो बहुत सारे डिफरेंसेस आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। चलिए बच्चों, फाइनली टाइम ट्रेवल तो हमने काफी कर लिया और इन हजार सालों की हिस्ट्री को 35 या 40 मिनट में पढ़ना बच्चे यूं तो नामुमकिन है, लेकिन हमने फिर भी एक अटेम्प्ट किया है कि इस पूरी जर्नी को समझा जाए, इस पूरी जर्नी को देखा जाए, है ना। अगर हम बात करें बच्चे thinking about time and historical periods, तो टाइम सिर्फ ये नहीं है, टाइम का मतलब सिर्फ डेट्स चेंज नहीं हुई है बेटा, टाइम से ये भी मतलब है कि उन डेट्स के साथ साथ एक कल्चर चेंज हुआ है, कई साम्राज्य चेंज हुए हैं और लोगों की लाइफ चेंज हुई है। जब ब्रिटिशर्स आए भारत में, अगर हम हिस्ट्री का डिवीजन करें, है ना, एक तो अकॉर्डिंग टू ब्रिटिश है, एक हिस्ट्री है जो कि अकॉर्डिंग टू ब्रिटिश है, उसके हिसाब से हिस्ट्री को उन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, हिंदू हिस्ट्री, मुस्लिम हिस्ट्री और ब्रिटिश हिस्ट्री। क्योंकि ब्रिटिशर्स के हिसाब से भारत का कल्चर, हिंदुस्तान का कल्चर बहुत प्रिमिटिव है, बहुत पिछड़ा हुआ है और इसमें कोई चेंज नहीं आया है। चेंज आया है तो सिर्फ एक चीज में, वो है सिर्फ धर्मों में, यानी एक टाइम पे हिंदूज ने डोमिनेट किया, एक टाइम पे मुस्लिम ने डोमिनेट किया और बाकी टाइम पे ब्रिटिश ने डोमिनेट किया। तो बच्चे इसको कंसिडर नहीं किया जाता है जो ब्रिटिशर्स डिवीजन ऑफ हिस्ट्री है। हालांकि अगर हम मॉडर्न डिवीजन ऑफ हिस्ट्री की बात करते हैं बेटा, तो इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है, तीन भागों में डिवाइड करते हैं। कौन से तीन भाग हैं? एक आपकी कहलाती एंशिएंट हिस्ट्री, एक आपकी कहलाती मेडिवल हिस्ट्री जो हम class 7 में पढ़ेंगे, जो इस पूरे Junoon Batch में हम लोग पढ़ेंगे बच्चों, बहुत मजेदार हिस्ट्री है। और एक कहलाती है आपकी मॉडर्न हिस्ट्री जो आप क्लास 8 में पढ़ेंगे, यानी about Gandhi ji and India freedom struggle, ठीक है। तो तीन भागों में, तीन हिस्सों में हम हिस्ट्री को डिवाइड करते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री डिवीजन है, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री, राइट बच्चों। तो इस तरीके से पूरे टाइम पीरियड को, पूरी जर्नी को आज हमने मस्त तरीके से पढ़ा। आज की मूवी थोड़ी ऑन अ सीरियस नोट थी, बट बिलीव मी बच्चों, आगे के चैप्टर्स बहुत खूबसूरत होने वाले हैं। और एक खूबसूरत सा तड़कता भड़कता सा क्वेश्चन भी आपके लिए आ चुका है। तो सवाल एक पेशे खिदमत है आज का सवाल, जो टर्म राजपूत है बेटा वो किससे डिराइव किया गया है? आपके पास चार ऑप्शन है और चार सेकंड है आंसर करने के लिए। राजपुत्र, सूतपुत्र, राजसुता या फिर अनयसुता। बताओ जल्दी से बच्चों कि ये जो हमारा टर्म है राजपूत, ये किससे डिराइव किया गया है?
टाइम हो रहा है, टाइम हो रहा है, टाइम हो रहा है, टाइम हो रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बच्चे आपका टाइम अप हो चुका है। करेक्ट आंसर है राजपुत्र, यानी राजा का पुत्र, यानी सन ऑफ सरदार नहीं भाई, सन ऑफ अ किंग। तो राजपुत्र क्षत्रिय क्लैन से बिलोंग करने वाले, जिनके में था बहुत सारा वैलर और बहुत सारा ब्रेवरी, हिला डाला था एक टाइम पे भाई पूरे हिंदुस्तान को, है ना। तो वो थे राजपूत। और राजपूतों की अमर कथा से, राजपूतों की एकदम खूबसूरत सी कथा के बाद आगे चलते हैं बच्चों, और टाइम आ चुका है <laughs> बाय बाय करने का, यानी आपको थैंक यू बोलने का और आज की मूवी को एंड करने का। तो क्लाइमैक्स हमने देखा, और क्लाइमैक्स में क्या देखा कि भाई दो तरीके से हिस्ट्री को डिवाइड किया गया। एक ब्रिटिश वाला तरीका था जिसको हम नहीं मानते, और जो प्रॉपर तरीका है हिस्ट्री का, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न। तो बच्चे आज का ये chapter tracing changes through a thousand years was just about a refreshment कि क्या-क्या हमने पढ़ा पूरे टाइम में, हमने क्या-क्या टाइम ट्रैवल किया इन हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ सालों में, क्या-क्या इतिहास में चेंज हुआ, है ना। चलिए तो इसी प्यारे से नोट पे बच्चों एकदम जबरदस्त तरीके से ये सारी चीजें आपको कहाँ मिल जाएंगी, जो नोट्स हैं इसके कहाँ मिलेंगे आपको, पीडब्ल्यू के ऐप पे, प्ले स्टोर पे जाइए, गूगल प्ले स्टोर पे, वहां से पीडब्ल्यू ऐप डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए बच्चों, और साथ ही साथ अपना बैच सर्च करिए, Junoon Batch, वहां पे जाएंगे जब आप तो आपको एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। बच्चों का क्वेरी आएगा कि सर बाय नाउ आता है उसमें, तो बाय नाउ आएगा, बट पैसे नहीं देने आपको, फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है बच्चे, आराम से आप जाइए, इन नोट्स को अपने पास रखिए, प्रॉपर कॉपी बनाइए। सर ने बिल्कुल ncert को ऐसा निचोड़ करके अपने एक्स्ट्रा इनपुट्स के साथ आपको दिया है, ठीक है। तो बाय बाय बच्चों, फिलहाल मेरा टाइम आ चुका है, मैं जाता हूं पानीपत के चौथे युद्ध के लिए, ठीक है। घोड़ा भी तैयार करना है, तो घोड़ा तैयार करके आता हूं और आपसे मिलता हूं in the very next video. Bye bye बच्चों, एंड जुड़े रहो with PW with Kunal sir. एक बार पीडब्ल्यू ओपी हो जाए चार्ट में, मिलते हूं आपसे पानीपत के चौथे युद्ध लड़ने के बाद। बाय बाय बच्चों, take care, have an amazing day ahead, bye bye.